नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study With Rahish में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं लेटेस्ट जॉब अपडेट के रिगार्डिंग। आज के लेटेस्ट अपडेट है स्टेशन मास्टर न्यू वैकेंसी। जैसा कि आप लोग को मालूम होगा कि रेलवे के अंतर्गत जो एनटीपीसी की वैकेंसी आती है उसमें सबसे महत्वपूर्ण जो वैकेंसी है स्टेशन मास्टर की। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे एक स्टेशन मास्टर की वैकेंसी आई है जिस वीडियो में आप लोग को डिस्कस करने वाले हैं। योग्यता इसमें रहने वाला है टेंथ पास। इसमें आप लोग को संपूर्ण जानकारी बताएंगे कि आपका एज क्या रखा गया है, आवेदन की तिथि क्या है, चयन की प्रक्रिया क्या है और पूरा प्रोसेस इसमें बताएंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें फ्यूचर में लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले प्राप्त करने के लिए। दोस्तों देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं साउथ सेंट्रल रेलवे के द्वारा ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है जो कि एक एक दो हज़ार चौबीस के डेट में जारी किया गया है। यानी दोस्तों 2024 में यहाँ पे वैकेंसी का पिटारा खुल चुका है रेलवे की तरफ से। यहाँ पे देख सकते हैं नोटिफिकेशन जारी हुआ है। वही आरपीएफ के रिगार्डिंग भी बहुत बड़ी अपडेट आ चुका है। दोस्तों देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है स्टेशन मास्टर के लिए जारी किया गया है। देख सकते हैं यहाँ पे filling up to vacancy of station master in level six of pay matrix seven CPC against 25% promotion quota by general selection in operating department Vijayawada division. तो दोस्तों ये जो वैकेंसी है उन अभ्यर्थियों के लिए है जो रेलवे में जॉब कर रहे हैं। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं 25 प्रतिशत प्रमोशन कोटा के तहत एक वैकेंसी जारी किया गया है। वही दोस्तों यहाँ पे टोटल देख सकते हैं जो वैकेंसी रहने वाला है 51 रहने वाला है, जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी के यहाँ पे 34 है, एससी के यहाँ पे 9 है, एसटी के 8 पोस्ट है। वही यहाँ पे देख सकते हैं पूरा मेंशन किया गया है कि आपको कौन कौन से अभ्यर्थी इसमें फॉर्म भर सकते हैं, कौन कौन से डिपार्टमेंट के अभ्यर्थी इसमें फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों ये वैकेंसी सभी जोनों में निकाला जाता है। अगर आप रेलवे में अगर जॉब मिलती है किसी भी पोस्ट पे तो इसके थ्रू आपको ये वैकेंसी आती है। देख सकते हैं यहाँ पे ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट के अगर यहाँ अगर आप ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट से अगर आप शंटिंग जमादार हैं, शंटिंग मास्टर हैं या कैबिन मैन ग्रेड वन हैं, स्विच मैन हैं, सिग्नलर हैं, सीनियर ट्रैक क्लर्क, ट्रेन क्लर्क हैं, ऑल लेवल फोर पोस्ट। दोस्तों जितने भी जो ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट में लेवल फोर लेवल के जो पोस्टें हैं वो सारे एलिजिबल है। वही आगे यहाँ पे देख सकते हैं लीवर मैन हो गया, पॉइंट्समैन ग्रेड वन हो गया, शंटिंग मैन ग्रेड वन हो गया, केबिन मैन ग्रेड टू हो गया, ट्रेन क्लर्क हो गया लेवल टू, ये सारे अभ्यर्थी यहाँ पे पेपर देने के लिए एलिजिबल हैं। वही बी नंबर देख सकते हैं शंटिंग जमादार और जमादार टीएनसी लेवल सिक्स। दोस्तों ये जो पोस्टें हैं लेवल सिक्स का है, लेकिन फिर भी ये फॉर्म को भर सकते हैं, यानी स्टेशन मास्टर बन सकते हैं। वही देख सकते हैं स्टाफ लेवल वन, यहाँ पे देख सकते हैं सिक्स सेवन सीपीसी अठारह सौ of the operating department who are matriculate at five years regular service in operating department में also be allowed appear. तो दोस्तों ये रहा बहुत ही बड़ी अपडेट है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप मैट्रिक से पास हैं और रेलवे में अगर पाँच साल सर्विस कर लिए हैं तो आप ये फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग को मालूम होगा कि जो ओपन कैटेगरी में यहाँ पे जो वैकेंसी जारी किया जाता है एसएम का, इसमें आपको ग्रेजुएशन मांगा जाता है, आपको किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। लेकिन अगर आप ग्रुप डी में ज्वाइन कर ली हैं और पाँच साल यहाँ पे आप नौकरी कंप्लीट कर लिए हैं तो आप डायरेक्ट लेवल सिक्स के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। आपके पास में क्वालिफिकेशन नहीं है फिर भी आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस के बेसिस पे आप लोग को यहाँ पे एलिजिबल माना जाता है। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी अपडेट है।
आगामी जो वैकेंसी आने वाली है यहाँ पे ग्रुप डी की, एनटीपीसी की और जो एलपी की, अगर ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट में आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे बड़ा अपॉर्चुनिटी मिलेगा। जैसे आप टेक्नीशियन ही बन गए दोस्तों, तो टेक्नीशियन मान लीजिए कि आपने टेंथ कर लिया, टेंथ करने के बाद में आपने चला गया टेक्नीशियन में और उसके बाद आईटीआई किए हुए हैं, तो अगर आप ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट के अंतर्गत अगर पहुँच गए तो समझिए कि आपको उसी लेवल पर आप, आप स्टेशन मास्टर के भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे एज की अगर बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे 45 साल रखा गया है, वही S C S T candidate के लिए यहाँ पे 50 साल तक रखा गया है। तो एज की यहाँ पे कोई बात ही नहीं, देख सकते हैं कितना मैक्सिमम एज रखा गया है। वही मेडिकल फिटनेस यहाँ पे देख सकते हैं ए टू मेडिकल फिटनेस रखा गया है। मोड ऑफ सिलेक्शन यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं सिलेक्शन के लिए आपको पहले प्रोफेशनल एबिलिटी टेस्ट दिया जाएगा, जिसमें आपको कम से कम सिक्सटी परसेंट मार्क्स लाने होंगे, उसके बाद आप एलिजिबल हो जाएंगे। आगे देख सकते हैं यहाँ पे वही मेंशन किया गया है कि मिनिमम आपको सिक्सटी परसेंट मार्क्स आना चाहिए। वही दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप S C S T candidate हैं तो आपको प्री सिलेक्शन कोचिंग भी होगा दोस्तों। यहाँ दोस्तों यहाँ पे रेलवे की तरफ से आपको कोचिंग भी कराया जाएगा और इसकी तैयारी कराया जाएगा यहाँ पे एग्जाम देने के लिए। देख सकते हैं आपका जो रिटन एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाएगा, उसके बाद में प्रोफेशन टेस्ट के बाद में देख सकते हैं यहाँ पे एक सौ दस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसमें आपको मात्र सौ क्वेश्चन के जवाब देने हैं। और यहाँ पे आप लोग का जो समय रखा गया है दो घंटा रखा गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे वन बाई थर्ड रखा गया है, जो जनरल कंपटीशन एग्जाम में होता है वही यहाँ पे भी रखा गया है। आगे यहाँ पे देखें सिलेबस, तो सिलेबस यहाँ पे देख सकते हैं सिलेबस एंड क्वेश्चन बैंक भी अवेलेबल करा दिया जाता है। आप इसको पढ़ करके आप आराम से ये पेपर क्लियर कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं अगर आप रेलवे में आ जाते हैं तो आपके पास में बहुत ही सुविधा हो जाता है, आप आराम से यहाँ पे डिपार्टमेंटल पेपर देख करके अच्छे लेवल पर जा सकते हैं। वही दोस्तों यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हाईलाइट करके लिखा गया है। यहाँ पे देख सकते हैं the application should reach to concerned supervisor official latest by इकतीस एक दो हज़ार चौबीस and supervisor official should consolidate all the application and send to this office DPO Wazirabad through personal branch dispatch section by सात दो दो हज़ार चौबीस। तो दोस्तों आप लोग को यहाँ पे इकतीस एक दो हज़ार चौबीस तक आपको यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे जो डीपीओ होंगे आपको देख सकते हैं यहाँ पे सात दो यानी सात फरवरी तक यहाँ पे भेज देंगे। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी अपडेट है, यहाँ पे आप लोग का जो फॉर्म होना है भरने वाला है, आपको ऑफलाइन भरना है। ऑफलाइन अपने इंचार्ज से यहाँ पे आपको साइन करवा करके यहाँ पे पर्सनल ब्रांच में आपको जमा करना है इकतीस एक दो हज़ार चौबीस से पहले। आगे यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे पूरा सिलेबस भी दे दिया गया है कि आप लोगों को क्या क्या है। ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट के अंतर्गत जितने भी आते हैं, जैसे आपको हो गया स्टेशन मास्टर क्लासिफिकेशन हो गया, स्टेशन सेक्शन, सेक्शन लिमिट्स, ये सारे जो यहाँ पे टॉपिक कवर किए गए हैं इसी से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे पूरा डिटेल्स दे दिया गया है। दोस्तों ये रहा ऑफलाइन फॉर्म, देख सकते हैं यहाँ पे आपको फोटो है। उसके बाद हम टेस्ट करवाना है आपको सुपरवाइजर से, यहाँ पे अपना पूरा डिटेल्स भेजना है। यहाँ पे देख सकते हैं एज आपको एक एक दो हज़ार चौबीस को कितना होना चाहिए मेंशन किया गया है। आप कौन से डिपार्टमेंट में हैं, कितने दिन से कार्य कर रहे हैं, सारे डिटेल्स मिला गया है। उसके बाद डिक्लेरेशन है। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक एक दो हज़ार चौबीस की डेट में एक ये साइन किया गया है। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी अपडेट है। इसके साफ जाहिर होता है कि दोस्तों अब सभी जोनों में अब स्टेशन मास्टर की कमी हो गई है और दोस्तों कमी हुआ है तभी तो ये वैकेंसी निकली है। तो आपको जो जनरल वैकेंसी है वो भी जल्द आने की संभावना है। दोस्तों आप लोग को बता दूं कि सबसे पहले जो आप लोग का वैकेंसी आएगा आरपीएफ का आएगा। आरपीएफ का इसी महीने में आप लोग को 20 से 22 तारीख तक आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। वही एलपी की बात करें तो एलपी का जो वैकेंसी है आपको फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में, यहाँ दोस्तों फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में आप लोग को देखने के मिलेगा। उसके बाद में यहाँ पे जो वैकेंसी है जेई का आएगा। जी हाँ दोस्तों, जेई का वैकेंसी आएगा और फर्स्ट वीक फरवरी में आएगा। एलपी और जेई दोनों को एक साथ ही वैकेंसी जारी किया जाएगा। और दोस्तों आपका एनटीपीसी, एनटीपीसी जो है, एनटीपीसी इसकी वैकेंसी बाद में आएगी और ग्रुप डी के भी आपको जो वैकेंसी है बाद में आएगी। हो सकता है दोस्तों ये जो चुनाव है मार्च एंड तक आपको देखने को मिल जाए। तो दोस्तों आपको 2024 में बम्पर वैकेंसी आने वाला है। अगर आप रेलवे में जॉब करना चाहते हैं तो आज से प्रिपरेशन में जुट जाएं। यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप रेलवे में किसी डिपार्टमेंट में किसी भी पोस्ट पे अगर आप एंट्री मार लेते हैं तो डिपार्टमेंटल पेपर दे करके आप कहाँ से कहाँ पहुँच सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे टेंथ लेवल बंदा को यहाँ पे लेवल सिक्स के पोस्ट पे यहाँ पे एलिजिबल माना गया है। वहाँ पेपर दे करके आराम से यहाँ पे लेवल सिक्स यानी स्टेशन मास्टर बन सकते हैं। तो दोस्तों आपको अपडेट कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।